हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? पिछले दो दिन बहुत ही अच्छे गए हैं, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया है। जो भी हमारे साथ लोग जुड़े हैं, तकरीबन 6500 प्लस लोगों ने ये टेस्ट दिया था। अभी तक हम लोगों ने जितने भी एग्ज़ाम्स देखे हैं, फिर वो पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का हो या कोई भी एग्ज़ाम, हम लोगों ने एक चीज़ देखी है, सात से आठ हज़ार लोग ही सीरियस होते हैं जो एग्ज़ाम में अपेयर करते हैं। ये चीज़ हम लोगों ने देखी है, हम लोगों ने नोट करी है और आप लोग उन्हीं में से एक हो जिन्होंने Free Live Test को अटेम्प्ट किया। यहाँ पे हम सिस्टमेटिक तरीके में आज मैं सारी चीज़ें डिस्कस करूँगा, क्या कट ऑफ था अगर ये आपका एक्चुअल एग्ज़ाम होता, इसका एनालिसिस करेंगे पूरे टेस्ट का। इसी के साथ साथ हम यहाँ पे देखेंगे इंप्रूव कैसे कर सकते हैं। और एक और चीज़ है यहाँ पे जो ओलिवबोर्ड ने कल ही डिसाइड किया कि स्कॉलरशिप दी जाएगी बच्चों को जिन लोगों ने इस टेस्ट में अटेम्प्ट किया है। टॉपर कौन रहे हैं उनके बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे। लेकिन अब यहाँ पे पहली चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ, ये जो Free Live Test था, इससे पहले हम लोगों ने फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के ओलिवबोर्ड के जो दस टेस्ट हैं जो हम लोग हर महीने देते हैं, उसमें से ऑलमोस्ट चार अटेम्प्ट कर दिए हैं। अगर आप लोगों ने वो अटेम्प्ट नहीं किया, आप वो उनको कर सकते हो। बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे अपीयर किया, बहुत सारे लोगों ने पहली बार अपनी लाइफ में कोई टेस्ट दिया इस तरीके का। तो ये सारी चीज़ें देख के बहुत अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा मेहनत हम लोगों ने की थी और ओलिवबोर्ड का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने ये चीज़ को पॉसिबल किया है। अगर आप ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। तो अब हम इसको डिटेल में स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यहाँ पे एक और चीज़ बता दूँ, जो हमारे साथ टेस्ट देते हैं लोग। पहली चीज़, मॉक टेस्ट फाइव जो हमारा होगा वो होगा पंद्रह अगस्त को। ये उन लोगों के लिए जो हमारे साथ प्रिपेयर करते हैं, जो हमारे साथ पढ़ते हैं, उन लोगों के लिए है जो लोग पहले भी तीन से चार हज़ार लोग ये टेस्ट देते हैं। पंद्रह अगस्त को होगा आपका टेस्ट। बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आप लोगों ने जिस तरीके से इस टेस्ट में परफॉर्म किया। टेस्ट का लेवल देख के बहुत सारी जगह पे बहुत सारे बच्चे घबरा चुके थे कि क्या ये चीज़ें हो रही हैं, क्या क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, हमारे मार्क्स इतने नहीं आए हैं। क्योंकि आप लोगों के दिमाग में, मैं आपको बताता हूँ, पंचायत अकाउंट असिस्टेंट था, आपके दिमाग में था कि उसका कट ऑफ एट्टी वन गया है, तो ये चीज़ें क्या, मैंने तब भी सब लोगों को बोला कि आप लोग टेस्ट ज़रूर दो, एक्चुअल एग्ज़ाम की तरह टेस्ट दो। आप लोग अपने दिमाग में ये चीज़ें मत लेके आओ कि आ, मेरे मार्क्स कम आ रहे हैं या क्या हो रहा है। तो पहली चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पे अभी वीडियो बनाने से पाँच मिनट पहले आ, इन्होंने पोस्ट किया, अब पता नहीं ये है या नहीं, बट इन्होंने स्कोर कार्ड अपना शेयर किया है। इन्होंने हाईएस्ट मार्क्स लेके आए हैं, सिक्सटी सिक्स हंड्रेड टोटल लोगों ने टेस्ट अटेम्प्ट किया है, इनका रैंक वन है, हाई स्कोर नाइन्टी फाइव है। आपको इनके स्कोर को नहीं देखना है, बट आपको क्या देखना है मैं यहाँ पे सारा सारी चीज़ें बताऊंगा। अंजुम सर को स्पेशली thanks किया इन्होंने, अंजुम सर ने बहुत अच्छा किया, बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है।
पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ कि इनकी तरफ से जो स्कॉलरशिप है वो क्या है। स्कॉलरशिप के लिए इन्होंने पहले डिसाइड किया था कि जो टेस्ट के टॉप 200 बच्चे होंगे उन लोगों को 30% इनके हर एक चीज़ में डिस्काउंट मिल जाएगा। TRIPLE S के नाम पे आपको 20% मिलता है। ईद का जो कोड था उस पर आप लोगों को 25% मिल रहा था, लेकिन इन्होंने डिसाइड किया था कि 30%, बट ये पहली बार इन्होंने लाइव टेस्ट कंडक्ट करवाया है, तो इन्होंने स्पेसिफिकली एक स्कॉलरशिप यहाँ पे दी है। जितने भी लोग हैं जो भी अगर इसको अवेल करना चाहते हैं या नहीं, आपकी मर्जी है। अब आप लोगों को 27% डिस्काउंट मिलेगा। कैसे मिलेगा मैं आपको एक बार जल्दी से दिखा देता हूँ। आप लोगों को Oliveboard की ऐप को डाउनलोड करना है प्ले स्टोर पे। वहाँ पे अभी तो आप लोगों को पता ही होगा, आप लोगों ने टेस्ट दिया है। जब आप ओपन करेंगे आप लोगों के सामने यहाँ पे इस तरीके से, ये सिर्फ उन्हीं लोगों को होगा जो लोग टेस्ट में अपीयर हुए थे। आप लोगों को यहाँ पे आप अपने सॉल्यूशंस दिख जाएंगे और नीचे ही आपको जो दिया गया है 27% स्कॉलरशिप, वो आप लोग अगर चाहें तो अवेल कर सकते हैं। इनके जितने भी प्लान्स हैं उस पर आमतौर पे जो इनका डिस्काउंट है 15 से 20% देते हैं, बट ये सब 27% है उन लोगों के लिए जो भी ये करना चाहते हैं। आपको यहाँ पे दिखा दूं, पहला यहाँ पे JK SSB finance account assistant का है। यहाँ पे आपको नीचे कोड डाल देना है इनका, ये जो आप देख रहे हैं S C H O L scholarship का कोड, और आपको ये सब जो है डिस्काउंटेड रेट पे मिल जाएगा। और ये आप इनको हर एक पे आपको अवेल कर सकते हैं आप, जिनके भी जो भी इनके हैं। जेके एसएसबी का जो कंप्लीट पैक है यहाँ पे, और इसके अलावा जो जेके एसएसबी के अलावा अगर मैं आपको बताऊं जो आपका यहाँ पे, अ, जेकेपीएससी का है कोर्स, वहाँ पे भी आप अवेल कर सकते हैं अपने मर्जी से। और साथ ही में सबसे बड़ी चीज़, अ, जो बच्चे कह रहे थे कि उनको अगर इंडिविजुअली चीज़ लेनी हो, जैसे मान लीजिए सिर्फ मॉक टेस्ट लेना है जेके एसएसबी जेई सिविल का अगर आपने अप्लाई किया है तो आप लोग यहाँ पे भी इसको अवेल कर सकते हो। ये पहली बार है, ईद का कोड यहाँ पे यूज़ नहीं हो पा रहा था, बट आपको यहाँ पे भी अब डिस्काउंटेड रेट्स पे ये सब चीज़ें मिल जाएंगी अगर आप लोग चाहते हैं। और ये सिर्फ उन्हीं के लिए है जिन लोगों ने ये टेस्ट में अपेयर किया था। 6600 लोग जो शॉर्टलिस्ट हुए हैं, आप ही में से लोग इसको अवेल कर सकते हैं, बाकी लोग नहीं कर पाएंगे। अब हम बात करेंगे पूरा डिटेल में, क्या टेस्ट था, क्या चीज़ें थी। अभी तक मैंने आप लोगों को स्कॉलरशिप के बारे में बता दिया है। अब हम बात करेंगे कट ऑफ के ऊपर पहले ही सीधा। अगर आप लोगों का ये एक्चुअल एग्जाम होता, मान लीजिए मैं हम यहाँ पे दो चीज़ें रखता हूँ, एक है आपका पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का एग्जाम जो जेके एसएसबी ने कंडक्ट करवाया, एक था आपका फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का एग्जाम जो आपका Oliveboard ने कंडक्ट करवाया। अब यहाँ पे फर्क क्या था, तो पहली चीज़ मैं आपको यहाँ बताऊं, जो लेवल था वो ईजी था, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस थे बट ज़्यादा नहीं थे, मिनिमम थे। यहाँ पे क्या था, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस काफ़ी थे, लेवल यहाँ पे मॉडरेट टू डिफिकल्ट था। अब एक चीज़ आपको यहाँ पे मैं बता दूं, अगर बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि टेस्ट का लेवल थोड़ा सा ज़्यादा है, अब यहाँ पे मैं आपको बताऊं, बहुत टाइम से जब से जेके एसएसबी ने एग्ज़ाम पोस्टपोन किए हैं, बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो प्रिपेयर करना चाहते हैं बट उनसे एक तैयारी हो नहीं पा रही, उनकी एक कंसिस्टेंसी बन नहीं पा रही। और मैं आपको बता दूं, मैं आपसे ज़्यादा आप लोगों की तैयारी को जानता हूं। मैं पिछले सात महीने से, मुझे नहीं पता आप लोगों ने कितनी मेहनत की है, हम लोगों ने आपके लिए बहुत मेहनत की है और मैं रोज़ आप लोगों से बात करता हूं, मुझे पता है कौन कितनी तैयारी कर रहा है, कहाँ पे लैक कर रहा है। अगर मान लो ये टेस्ट का लेवल सेम इस लेवल टेस्ट की तरह होता, आप में से हर कोई बच्चा 80 प्लस स्कोर करके आता, आने वाले जो तीन महीने हैं आप में से कोई भी सीरियसली नहीं लेता चीज़ों को जब तक जेके एसएसबी अपना स्कोर कार्ड या अपने एडमिट कार्ड रिलीज नहीं कर देता। आप लोगों ने टेस्ट दिए, बच्चे टेस्ट दे रहे थे, बच्चे स्कोर कार्ड हमारे Facebookgroup पे पोस्ट कर रहे थे, 45 50 नंबर आ रहे थे, लिख रहे थे फीलिंग डिमोटिवेटेड, झटका लग रहा है टेस्ट देके, ये क्या हो रहा है, 55 60, इस तरीके से लोग स्कोर अपना अपलोड कर रहे थे। मैं देख रहा था, मैंने सबको एक चीज़ कही थी कि आप लोग टेस्ट अटेम्प्ट करें, टेस्ट अटेम्प्ट इस तरीके से करें कि आपका एक्चुअल एग्जाम है। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ज़रूरी नहीं है कि पंचायत अकाउंट असिस्टेंट की तरह ही आपका एग्जाम हर बार इजी होगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, क्यों ये चीज़ मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जेके एसएसबी ने क्लास फोर का एग्जाम कंडक्ट करवाया और उन्होंने पूरा एक स्टैंडर्ड ही बढ़ा दिया था पेपर का। अब जो Oliveboard का फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का टेस्ट था यहाँ पे ओवरऑल, आप लोगों ने अब अपने स्कोर देख लिए हैं। बहुत सारे बच्चे अभी भी मैसेज कर रहे हैं कि हाँ सर पहले अब हमें थोड़ी सी सांस में सांस आई है अपना रैंक देख के कि हाँ फिफ्टी फिफ्टी फाइव मार्क्स ला के भी रैंक जो है वो टॉप 500 600 के बीच में है। तो यहाँ पे जो आज हमने पहली चीज़ देखी है कि अगर एग्जाम आपका डिफिकल्ट होता है, मान लीजिए एग्जाम में आप लोग गए, आज मुझे एक बच्चा कह रहा था कि हम 115 कैसे लेके आए इसमें। देखो ये चीज़ें आप लोग दिमाग में सोच के नहीं जा सकते कि मैं 115 लेके आऊंगा, मैं 110 लेके आऊंगा। आप लोग दिमाग में आज जो आप लोगों ने चीज़ सीखी है, मेजोरिटी बच्चों के चीज़ समझाने का मकसद ये था, जो 6600 लोग हैं यही आप लोग एग्जाम देने जाओगे, जो रैंक आपका आज यहाँ पे है, अगर ये एग्जाम आपका होता तो एक्चुअल एग्जाम भी आप, आपका रैंक भी इसी तरीके में होता। बट हमारे पास तीन महीने अभी हैं। आप लोगों में जो टॉपर हैं, आप लोग चाहें तो अपनी तैयारी को और इम्प्रूव कर सकते हैं। जिन लोगों का नंबर ज़्यादा नहीं आए, आप चाहो तो अपना ग्राफ और ऊपर लेके जा सकते हो। अब आपको एक जो, अगर मैं सिंपल अपनी देसी लैंग्वेज में बोलूँ, एक झटका मिला है ना जो आप लोगों को इस टेस्ट के बाद। अब डिफिकल्ट एग्जाम आप लोगों ने दिया, आप लोगों ने नंबर लेके आए हैं 45, 48। आप लोग ये देख रहे हैं कि हजारों में बच्चे आपसे पीछे हैं। अब ये 45, 48 उन लोगों के हैं जिन्होंने टेस्ट पूरा अटेम्प्ट किया। पहली चीज, एग्जाम का लेवल जो मर्जी हो, आपको अपने सेंसेस को ऊपर काम करना है, नेगेटिव मार्किंग को अवॉइड करना है। बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो 50 टू 60 ठीक होने के बाद सीधा सीधा 60 गलत करके आ रहे थे। नेगेटिव मार्किंग को अवॉइड करना है। ये जो ये आपके दिमाग में एक भ्रम है ना बैठा हुआ तब से, जब से फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का पेपर देके आए हैं बच्चे की, पेपर का लेवल तो इजी ही होगा। देखो यार, पेपर का लेवल अगर इजी होगा वो सबके लिए होगा, सब लोग उसको अटेम्प्ट करके आएंगे अपने घर में। सबको पता है कंट्रोल प्लस बी जो है वो बोल्ड की कमांड है, सबको पता है डब्ल्यू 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 जो है वर्ल्ड वाइड वेब है, ये सबको पता है, हर कोई करके आएगा, आप लोग भी करके आओगे, बाकी भी करके आएंगे। इंपॉर्टेंट ये है कि अगर पेपर डिफिकल्ट आता है तो कितने लोग करके आएंगे, ये चीज समझाने का सबसे बड़ा पहला मकसद था। दूसरा मकसद ये था कि आप लोग पेपर को पूरा अटेम्प्ट करना सीखें, नेगेटिव मार्किंग पे हाथ अपना खींच के रखें कि अगर नेगेटिव मार्किंग आपको नहीं पता आंसर, अगर आप दो ऑप्शन एलिमिनेट कर रहे हैं, मैंने आपको कहा आप आंसर अटेम्प्ट करें, अगर आप लोगों को नहीं पता, आप लोग ये देख रहे हैं कि यार मेरे तो सिर्फ सिक्सटी अटेम्प्ट हुए हैं, मैं कैसे यहाँ पे चीज़ों को इंप्रूव करूंगा, मैं कैसे करूंगा, तो आप उस चक्करों में क्या करते हो कि और अटेम्प्ट कर दो साठ, जिसमें से आपके चालीस गलत हो जाते हैं या पचास गलत हो जाते हैं, वो फायदा नहीं देगा आपको किसी भी तरीके से। ये लोग वही समझ पा रहे हैं जो लोगों ने आज टेस्ट दिया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है आज जो आपको मैं समझा रहा हूँ यहाँ पे। डिफिकल्ट टेस्ट नहीं था। एक और चीज मैं अब आपको यहाँ पे बता दूं, जो आज का आपका ये टेस्ट था, जो Free Live Test था, ये डिफिकल्ट नहीं था। बच्चे आपके सामने अगर यहाँ पे 95 स्कोर करके आए हैं, अगर फलक 95 लेके आई हैं, टॉपर को मैंने आपको हमेशा कहा है नहीं देखना है, बट ये डिफिकल्ट नहीं था। हाँ, पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का जो आपके दिमाग में एक माइंडसेट बना हुआ था, उसके कंपैरिजन में ये डिफिकल्ट था। पेपर का लेवल आपका मॉडरेट था। क्वेश्चंस आपके जो पूछे गए थे कंसेप्चुअल थे। आप लोगों को जो जिस तरीके से क्वेश्चंस को फ्रेम किया गया था काफ़ी अच्छे तरीके से वो चीज़ें करी गई थी। मैं आपके साथ थोड़े से क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस करूंगा। बीच में कुछ सेक्शंस डिफिकल्ट थी, कुछ क्वेश्चंस बीच में डिफिकल्ट थे, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग बोलो कि पूरा का पूरा पेपर ही हमारा डिफिकल्ट था। मैंने आप लोगों को एक चीज़ समझाई है कि यूनियन मिनिस्ट्री चेंज हुई है, इस पे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में दिखेंगे। यहाँ पे भी आपको देखने को मिला, सिविल एविएशन मिनिस्टर के बारे में पूछा गया था। इसके बाद यहाँ पे जम्मू कश्मीर का फिजिकल डिवीजन के ऊपर क्वेश्चन थे, मैच the following के क्वेश्चंस थे यहाँ पे जीके में, जिनका लेवल थोड़ा सा अच्छा था, क्योंकि जो वॉल्केनोस का, जहां तक मुझे याद है वॉल्केनोस और उनके लोकेशन का पूछा गया था आपसे, वर्ल्ड ज्योग्राफी आपके सिलेबस में दी गई है, तो क्वेश्चंस यहाँ पे अच्छे लेवल के थे। ऐसा नहीं आप कहोगे कि पेपर में बहुत ही अजीब से पूछा गया था। रानी की वाव पूछा गया है, रानी की वाव आपका हेरिटेज साइट में है, ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ है चीज़ें यहाँ पे। इसी के साथ बहुत सारी चीज़ें, क्विट इंडिया मूवमेंट पे क्वेश्चन था महात्मा गांधी के रिलेटेड। जीके की बात कर रहा हूँ अभी मैं सिर्फ। दूरदर्शन, अ, इनिशियली किसका पार्ट था, ये आपका ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन का क्वेश्चन है, जो कम्युनिकेशन पार्ट है उस पर दूरदर्शन वाला क्वेश्चन मैंने आपको करवाया है। तो ये सारी चीज़ें कंसेप्चुअल थी। आप लोगों को मैं एक चीज़ बता दूं, अगर एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा तो हर कोई उसका आंसर करके आएगा। आप में से हर कोई बच्चे को उसका आंसर पता है, क्योंकि आप पाँच से सात महीने से पढ़ रहे हो, आप लोग उसका आंसर करोगे ही करोगे। ये जैसे पंचायत में क्वेश्चन पूछे गए थे, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस की वजह से ही बच्चों ने सिलेक्शन ली है। आपका काम क्या है, अभी आप लोगों को क्या करना है, आपको जाना है सीधा सॉल्यूशन देखने इस वीडियो के बाद।
आप लोग सोल्यूशन देखो, कौन सी चीज़ें ऐसी थी जो आप लोगों ने पढ़ी थी उसके बावजूद भी गलत हुई हैं। पहली चीज़ आपको ये नोटिस करनी है, ये चीज़ का ध्यान रखना है बहुत ही ज़्यादा। पढ़ी हुई चीज़ों को जो गलत हुई हैं उसको करो रिवाइज शुरू। कई बार आप लोग ना बहुत चीज़ें लाइटली लेते हैं, सबको नहीं कह रहा, मेजोरिटी को कह रहा हूँ, लेकिन आप लोग ना चीज़ें बहुत लाइटली लेते हो कि हाँ यार हमने तो ये टॉपिक पढ़ दिया। चीज़ें पढ़ना ही सब कुछ नहीं होता। मैंने आपको ये चीज़ें समझाई हैं, चीज़ें पढ़ना ही सब कुछ नहीं है। आप लोग अपना सिलेबस ख़त्म करते जा रहे हो, बहुत स्पीड से आप लोग बढ़ते जा रहे हो, हम लोग भी बहुत स्पीड से बढ़ते जा रहे थे सिलेबस ख़त्म के लिए। अब हम लोग भी अगर टॉपिक वाइज आपके लिए एमसीक्यूज ला रहे हैं, आपको चीज़ को समझना है, आपको चीज़ों को रिवाइज करना शुरू करना है। तीन महीने का टाइम मोर देन सफिशिएंट होता है उन लोगों के लिए भी जो आज की डेट में तैयारी शुरू करेंगे। आप लोग भी ये एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो क्योंकि आपके पास सारा मटेरियल ऑलरेडी हमारे जो प्लेलिस्ट है वहाँ पे पड़ा हुआ है, हमारे पीडीएफ सारे Telegram पे है, Oliveboard की अब सारी पीडीएफ अपलोड हो चुकी हैं, उनका वीडियो लेक्चर सब सब अपलोड हो चुके हैं। आप लोगों को बस बैठ के पढ़ना है। और जो बच्चे छः से सात महीने से तैयारी कर रहे हैं, आपको चीज़ों को रिवाइज करना है। आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे दिखे मुझे जो कह रहे थे कि हम दस से बारह क्वेश्चंस अपनी वजह से गलत हुए। एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, मैं हिंदी में ही लिखूंगा, जल्दबाजी किस चीज़ की है। आप लोग अभी भी मैं आपको कह रहा हूं, आप सोल्यूशन देखोगे ना, जब आप लोगों को खुद ही आप लोग थोड़ा सा ध्यान से क्वेश्चन पढ़ोगे आपको उसका आंसर पता होगा। और आपको 10 से 20 क्वेश्चन ऐसे दिखेंगे जो 6 से 7 महीने से हमारे साथ पढ़ रहे हैं कि यार ये क्वेश्चन तो हम सही कर सकते थे, जो जल्दबाजी की वजह से ही गलत हुआ है। अगर आपको एग्जाम में 120 मिनट दिए हैं, कोई ज़रूरत नहीं है कि 20 मिनट या 30 मिनट में पेपर ख़त्म करने की। आराम से क्वेश्चन पढ़ो, अगर पहली बार में आंसर स्ट्राइक नहीं करता उसको छोड़ दो, आगे चलो। जो क्वेश्चंस आपको पहले राउंड में, अब पेपर देने का एक तरीका होता है, मैं आपको बताता हूँ, तीन तरीकों में आप पेपर देते हो। पहला राउंड जब आप लोग लगाते हो, जो क्वेश्चंस आपको हंड्रेड परसेंट पता है आप उनको उसी टाइम अपने अकॉर्डिंगली या तो आंसर शीट पे या फिर ओएमआर शीट पे मार्क कर दो, ध्यान से, जल्दबाजी नहीं करनी। जब आप एक राउंड आप लोगों ने लगाया, आपने देखा हाँ यार हमें 25 से 30 क्वेश्चंस ऐसे थे जो कि एग्जैक्ट आते थे या उनका आंसर 100% कंफर्म था। सेकेंड राउंड लगाओ, सेकेंड राउंड में आप लोग देखो कितने क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आप लोगों ने एक नज़र में देखोगे कि हाँ इनको हमने पढ़ा है या नहीं। अगर पढ़ा है, ऑप्शन एलिमिनेशन के मेथड से जाओ, ऑप्शनल ऑप्शनल जो अप्रोच है इसके अकॉर्डिंग अगर आप दो एलिमिनेट करते हो चीज़ें, अभी भी आप लोग जब पेपर के आंसर देखोगे इसके, इस चीज़ को इस तरीके से देखना, दो क्वेश्चंस के जब ऑप्शंस आप एलिमिनेट कर दोगे तब आप उनको ओएमआर शीट पे मत मार्क करना, आप उसको अपने पेपर पे लिख के रख दो कि हाँ ठीक है इनको हम देखेंगे, सर्कल कर दो छोटा सा। थर्ड राउंड में क्या होगा, जिन क्वेश्चंस को आपने देखा ही नहीं है कभी लाइफ में, आप लोगों ने कभी पढ़ा ही नहीं है, मान लो लिमिट एंड डेरिवेटिव का क्वेश्चन है मैथ का, आपने कभी पढ़ा ही नहीं है, उसको आप लोग करो इग्नोर।
उसी समय। उसके बाद जब आप लोगों ने देखा, हाँ पहले तीन राउंड के बाद हमारे 50, 60, 70 क्वेश्चन अटेम्प्ट हो गए हैं, उसके बाद टाइम बचा है, थर्ड पे आओ, सोचने की कोशिश करो, जो नहीं पढ़ी चीज़ें, जैसे जो सॉल्व करने वाली वो तो चलो होगी नहीं, जो चीज़ें आपने पढ़ी है, जैसे मान लो कोई फ्रीडम स्ट्रगल का क्वेश्चन आप लोगों ने पढ़ा है, उसको बैठ के सोचो, थोड़ा अपने सोचने की शक्ति बढ़ाओ, पेन को कम यूज करो, दिमाग को ज़्यादा। ये चीज़ें अब आप लोगों को नोटिस करनी है, आप लोगों को ये चीज़ें सीखनी है। एग्जाम में बहुत बार बहुत सारे बच्चे आपके साथ ऐसे बैठते हैं जिनको बहुत ही ज़्यादा नॉलेज है, जो कि बहुत ज़्यादा उनको सारी चीज़ें पता है, लेकिन एग्जीक्यूशन के टाइम वो लोग मात खा जाते हैं। और वो एग्जीक्यूशन जो थी वो आप लोग इन टेस्ट के साथ सीखते हो। ये तभी हम लोग ये टेस्ट करवाते हैं। लेवल बढ़ाई, बड़े होने का मकसद क्या था? एक लेवल ऊपर का मकसद यही है कि अभी अगर आप लोग इसमें 80 स्कोर करते, कोई सेंस ऑफ सीरियसनेस आपके अंदर नहीं आती। डिमोटिवेट होने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि तीन महीने का टाइम हमारे पास है। हम लोग बहुत ही ज़्यादा, हम लोग आपको एमसीक्यू जो भी करवा रहे हैं टॉपिक वाइज, ये स्पीड अभी इसकी और बढ़ेगी। हम लोग कोशिश करेंगे कि जितने भी मैक्सिमम पॉसिबल एमसीक्यूज होंगे हम सारे यहाँ पे आप लोगों को कवर करवा देंगे। अगर 80 प्लस लेके आते आपके अंदर सेंस ऑफ सीरियसनेस नहीं जागती। बच्चे लेके आए हैं, वो बच्चे ऐसा नहीं कहूँगा कि जिनके 50 हैं 60 हैं उन लोगों ने मेहनत नहीं करी है, जिनके फोर्टीज़ में हैं उन लोगों ने मेहनत नहीं करी। आप लोग जाके चेक करो, अगर आप लोगों का 45 स्कोर भी है तब भी आपका रैंक 800 समथिंग है 6600 स्टूडेंट्स में। तो ये वही है जिन्होंने पढ़ा है। 45 नंबर लेके आना भी इस टेस्ट में कोई खाला जी का घर नहीं था। टेस्ट का लेवल काफ़ी अच्छा था, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस थे, सोचना पड़ेगा आपको तो ही आप करेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ ये चीज़ जिसके लिए बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं, अगर आपका ये एक्चुअल एग्जाम होता तो इसका कट ऑफ क्या जाता। मैं काफ़ी सारी चीज़ों को ध्यान में रख के ये चीज़ बोलूँगा। इसका कट ऑफ आपका 54 से ऊपर नहीं जाता इन्हीं स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि ये जो अगर आज की डेट में आप 6600 स्टूडेंट्स जो फ्री के टेस्ट भी दे रहे हैं, ये तो ये ऐसा नहीं ना था कि कोई पेड है या आपको पैसे खर्च नहीं, ये हर कोई बच्चा दे रहा था, जो भी सीरियस है उसको पता था, अवेयर है। हमारे साथ एक लाख थर्टी नाइन थाउजेंड के करीब अगर लोग जुड़े हैं, सब अवेयर हैं कि हाँ यार टेस्ट हो रहा है, हमको देना है अगर हम प्रिपेयर करें किसी एग्जाम के लिए। और यही लोग सीरियस हैं जो आप लोगों के साथ एग्जाम में होंगे, और यही बच्चे ऐसे हैं जो अभी लिस्ट में हैं टॉप 50 या टॉप 100, ये तो फाइनल में ख़त्म करेंगे ही करेंगे। आज मैं आपको लिख के देता हूँ, जो बच्चे इस टेस्ट में टॉप 50 या टॉप 100 में ख़त्म करके आए हैं। बट वैकेंसीज आपकी 400 से 500 से ज़्यादा है। आप लोगों में अभी भी बहुत बच्चे ऐसे हैं जो 800वां रैंक है, जिनका 1000 है, जिनका 1200 है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, पंचायत अकाउंट असिस्टेंट में हमारे साथ एक स्टूडेंट थे, उनके स्टार्टिंग के टेस्टों में रैंक 1300, 1500, 2000 इस तरीके से आए हैं, बट फाइनल में उन्होंने ख़त्म किया है टॉप 500 के अंदर।
तो ये सारी एग्जाम्पल्स आप लोगों के सामने ही हैं। आप में से बच्चे, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो इसमें अपना बेस्ट नहीं दे पाए, बहुत सारे बच्चे ऐसे जो पहली बार कोई टेस्ट दे रहे थे तो थोड़ा सा नर्वस हो गए, कई सारे बच्चे कई बच्चों के स्कोर कार्ड देख के नर्वस हो गए, बच्चे लिख भी इस तरीके से रहे थे कि हम तो हिल गए, बहुत मुश्किल टेस्ट है। मैंने जब खुद क्वेश्चंस देखे इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, थोड़ा सा आपको ध्यान से सब्र के साथ ये टेस्ट देना था, आप लोग इसमें बहुत अच्छा करके आते। अब ये चीज़ आपको मैंने बता दी, जिन लोगों का स्कोर 54 से अच्छा है बहुत ही अच्छी बात है, जिन लोगों का स्कोर 54 से कम है आपके पास तीन महीने अभी भी हैं, आप लोग चाहें तो ये सारी पिक्चर बदल सकते हैं। मेहनत अपनी ट्रिपल कर दो, डबल कर दो, एफर्ट अपना डालो। अगर आप लोग इस टेस्ट में 40 की रेंज में भी हैं, 40 45 की रेंज में भी है, तो कोई भी बच्चा बिना पढ़े इस टेस्ट में 40 45 नहीं लेके आ सकता। आप लोगों ने पढ़ाई की है, आप लोगों ने मेहनत की है, थोड़ी सी सेंस ऑफ सीरियसनेस कम है। कई सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो बहुत ज़्यादा सीरियस है, पढ़ रहे हैं। आप लोगों को भी ये टेस्ट को, पहली चीज़ एक और मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं, जो बच्चे मैसेज कर रहे हैं ना कि हम लोग डीमोटिवेट हो रहे हैं, डीमोटिवेट तब होना जिस दिन फाइनल रिजल्ट आएगा। अभी तीन महीने और हैं, पंद्रह तारीख को मैंने टेस्ट उन लोगों के लिए रखा है जो लोग हमारे साथ कर रहे हैं प्रिपेयर, ये तो सबके लिए था। ये जो पंद्रह तारीख को आप लोगों का टेस्ट है, आओ इसको पूरा पढ़ो। पंद्रह दिन का टाइम मैं दे रहा हूं, पंद्रह दिन में कुछ नहीं नया पढ़ना, जितना पुराना पढ़ा है सारा रिवाइज करो, सारा का सारा। किताबें खोलो। मैंने इसके बारे में भी आपको हफ्ते पहले बताया था, बट अब मैं आपको पंद्रह दिन पहले बता रहा हूँ। फ्री टेस्ट के बारे में आपको हफ्ता पहले ही मैंने बताया था, लेकिन इसके लिए बता रहा हूँ पंद्रह अगस्त को टेस्ट है, रिवाइज करो। देखो अगर इसमें नंबर नहीं आए कोई फर्क नहीं पड़ता, आप लोगों ने एटलीस्ट रिवाइज तो किया, एक रिवीजन तो करी। अगला टेस्ट मैं आपका सितंबर दस को रख दूंगा, आप लोग सितंबर दस तक रिवाइज करोगे, करते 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 आपका नवंबर आ जाएगा और कम से कम भी चार से पांच रिवीजन आपकी पूरे के पूरी हो चुकी होंगी। और यही मेन मकसद है। एग्जाम में आप लोग जाओगे, रिवाइज आप लोगों ने किया होगा अच्छे से, एमसीक्यू सीरीज हम लोगों की आप फॉलो कर रहे हो। और जो लोगों ने, अगर आप लोग चाहते हैं देना, तो जिन्होंने ये अटेम्प्ट किया था टेस्ट, सिर्फ वही लोग ये स्कॉलरशिप you अब अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपकी मर्जी है। आप लोगों को ईद पे 25% का डिस्काउंट मिला था, लेकिन अब यहाँ पे आपको 27% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप प्रिपेयर करें फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के लिए, तो इनका एक ये है, वीडियो लेक्चर्स है, इसमें नोट्स हैं, मॉक टेस्ट है, सेक्शनल टेस्ट है, सब मिल जाएगा। और इसी के साथ जो बच्चे जेकेएसएसबी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जेकेएसएसबी के जितने भी एग्जाम्स होते हैं यहाँ पे, आ, या जो इन फ्यूचर आएंगे, फिर जिसमें एसआई होगा या जो भी होगा, ऐसे आप इंडिविजुअली लेने जाओगे ज़्यादा महंगा पड़ेगा। वीडियो कोर्स हो गया, एसआई के, फाइनेंस के आगे, जूनियर असिस्टेंट के mock test, sectional test, notes, civil के, पटवारी सारे यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। यहाँ पे आप लोग अगर चाहोगे सेम आपको ये लिखना है, आपको इस पे भी डिस्काउंट मिल जाएगा और ये आपको 2000 के सारा मिल जाएगा जितना भी इनका मटेरियल अवेलेबल है। और जेकेपीएससी का इनका अलग है असिस्टेंट रजिस्ट्रार का, वो अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो सेम आपको मिल जाएगा। ये सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है जिन लोगों ने ये टेस्ट दिया था, बाकी लोगों को ये शायद से उनकी ऐप पे शो नहीं होगा। और अगर फलक जी के वाकई में इतने मार्क्स हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इस टेस्ट में 95 स्कोर लेके आना बहुत बड़ी बात है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा इन्होंने परफॉर्म किया है। सिर्फ 16 क्वेश्चन गलत हैं इनके, तो अच्छी बात है। इन्होंने ये देखो आप हमारे ग्रुप पे, Facebookgroup पे डाला है, आपको अगर कोई डाउट है या कोई क्वेश्चन पूछना है आप इनसे पूछ सकते हो, ये वहाँ पे आपकी हेल्प कर देंगे। तो ये पूरा एटमॉस्फेयर जो है ना जे एंड के में, ये चेंज करने की कोशिश की थी। पहले आप लोग अपने अपने घरों में बैठते थे, कोचिंग इंस्टीट्यूट जाते थे, पढ़ते थे, टेस्ट देते थे, पाँच दस बच्चों के बीच में वहाँ पे देखते थे मार्क्स आ गए हैं। और मैं बहुत प्राउडली ये चीज़ कहता हूँ कि हम लोगों ने ये चीज़ जे एंड के में चेंज करी है। एक रेवोल्यूशन सा लेके हम लोग आए हैं। आज अपने अपने घरों पे बैठ के अगर छः से सात हज़ार करीब करीब लोग टेस्ट दे रहे हैं, आप लोग अपना रैंक देख रहे हैं, डिफिकल्ट टेस्ट को कैसे अटेम्प्ट करना है, इम्प्रूव कैसे करना है चीज़ों को, वापस से एक साथ देखना है कि ऑल ओवर जे एंड के हम कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। ये चीज़ें पहले नहीं होती थी, ये चीज़ें हम लोगों ने शुरू की है। और ये चीज़ें ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में शुरू हो गई, इसके पीछे दो ढाई साल की मेहनत है, डेली बेसिस पे मेहनत है। तो इसीलिए हम लोग चाहते हैं कि ये जो एक कल्चर बना हुआ है जम्मू कश्मीर में कि आप लोग कोचिंग में आओ, बैठो, वहाँ पे चार दीवारों में क्या हुआ किसने देखा किसी को पता नहीं, जो चीज़ें हैं सबके सामने हैं, जो आपकी परफॉर्मेंस है सबके सामने है। अगर आपको कोई डाउट आता है आप हमारे Facebookgroup पे पोस्ट करो, वहाँ पे आपको उसका सॉल्यूशन अगर एक दिन के अंदर अंदर नहीं मिला तो आप मेरा नाम बदल देना। ऐसा नहीं होगा कि, कि पैंतीस हज़ार बच्चे हैं वहाँ पे कि किसी को भी वो क्वेश्चन नहीं आता होगा। हमारा जितना हम लोगों ने पढ़ाया हुआ है सारा मटेरियल Telegram पे है। Telegram फ्री ऐप है, आप लोग जाओ TRIPLE S लिखोगे आपको वहां पे सारी की सारी पीडीएफ दिख जाएंगी। कोई हमारी अपनी ऐप नहीं है। जो ये ऐप हम लोग आपको बोलते हैं जहां पे टेस्ट देने के लिए, आप इनके बारे में एक बार गूगल कर लेना, आपको क्लियर हो जाएगा। इंडिया की टॉप मोस्ट ब्रांड है ये, जो कि मॉक टेस्ट या नोट्स प्रोवाइड करता है। इनसे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करने के बाद आप लोगों के लिए चीज़ें बनाई जाती हैं और ये इसलिए बनाई जाती हैं कि आप लोग वो चीज़ दो जिससे आपका फ़ायदा हो। अब ये टेस्ट अगर मान लो मैं और मेरी टीम प्रिपेयर करती, हम लोगों ने ही आपको पढ़ाया है, हम ही लोग अगर टेस्ट बनाते, मेजॉरिटी स्टूडेंट्स 90 95 स्कोर लेके आते। अब यहाँ पे क्या था, हमें भी नहीं पता ये क्या क्वेश्चन डालेंगे, किस लेवल के क्वेश्चन डालेंगे, बट इतना मुझे पता है कि ये जो चीज़ें हैं ये अपना नाम खराब नहीं करने देंगे। तो ये टेस्ट का लेवल इन्होंने वैसा ही रखा। हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें देखी हैं। अब एक चीज़ मैं अपनी टीम से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो इस वीडियो जो इनका पूरा अभी लाइव टेस्ट हुआ है इसकी हर एक सेक्शन को हम यहाँ पे आके आपके साथ डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये लाइव टेस्ट था, इनकी हम परमिशन ले सकते हैं, फ्री था। तो यहाँ पे हम आपके साथ हर एक सेक्शन को डिस्कस करेंगे, किस तरीके से आप लोग इसको अटेम्प्ट कर सकते थे, किस तरीके से आप लोग ऑप्शनल अप्रोच कर सकते थे। तो ये भी मैं इनसे परमिशन लेके ये आप लोगों के लिए ले आऊँगा। तो आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट था आप लोगों के लिए, ये एक रिमाइंडर था, या फिर आप लोग झटका भी इसको कह सकते हो कि अभी चीज़ें ख़त्म नहीं हुई हैं। कोविड की वजह से जो एग्ज़ाम डिले हुए थे, बहुत सारे लोग आपको भी, भी बोलेंगे छोड़ो यार थर्ड वेव आ जाएगी, क्या पढ़ना। आप लोगों को अब सीरियसनेस आ जानी चाहिए इस टेस्ट के बाद। बहुत सारे आप लोग फेसबुक पे हमारे जाके ग्रुप पे देखो, वहाँ पे बच्चे आपको दिखेंगे, पहला रैंक, दूसरा रैंक, दसवां रैंक, ग्यारहवां रैंक, बहुत सारे बच्चे हैं वहाँ पे। आप लोग उनसे पूछो, ऐसा नहीं है कि हम आपको बोलूँगा आप सिर्फ हमसे ही पढ़ो। बहुत सारी सोर्सेज आपके पास हैं, रिसोर्सेज आजकल की आज की डेट में बहुत ज़्यादा अवेलेबल है। ऐसा भी नहीं मैं कहूँगा कि आप लोग जाके सिर्फ पेड बैचेस से पढ़ के आओ। हम लोगों ने आज देख लिया पेड बैचेस के बच्चे कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। जो बच्चे हमारे साथ पढ़ रहे हैं उन्हीं ने यहाँ पे 95 मार्क्स आप लोग देख सकते हैं, और उनके अलावा और भी बहुत सारे बच्चे हैं जो हमारे साथ ही पढ़ रहे हैं, उन्होंने परफॉर्म किया है, बहुत अच्छा किया है। तो यही चीज़ें देखनी थी। पेड बैच में कोई ऐसा जादू नहीं सिखाया जाता जिससे आप जाओगे और एग्जाम क्वालिफाई करोगे। मेहनत आप लोगों को करनी है, हम सो हम लोग सिर्फ एक परसेंट गाइड कर सकते हैं, सिर्फ 99% आप लोग कितना एफर्ट डालोगे उस पर सब चीज़ें डिपेंड करेंगी। तो I hope ये जो एक नया इनिशिएटिव था हमारी तरफ से Free Live Test का, जिसमें Oliveboard ने ही सब कुछ किया, उन्होंने टेस्ट बनाया, उन्होंने अपलोड किया, सब स्कॉलरशिप के बारे में कोई ऐसी चीज़ हमने रिक्वेस्ट नहीं की थी, ये इन्होंने खुद से दी है, तो एक अच्छी चीज़ है। पहली बार इन्होंने लाइव टेस्ट करवाया और मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं इनसे रिक्वेस्ट करके और इसी तरीके के लाइव टेस्ट आप लोगों के लिए लेके आऊँ। बट जो हमारे साथ प्रिपेयर कर रहे हैं, जिन लोगों ने थोड़ी सी कमी, जो कह रहे हैं कि हमें हफ्ता दिया था सिर्फ, या पाँच दिन पहले पता चला, या दो दिन पहले पता चला, पंद्रह दिन पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि आप लोगों का पाँच अगस्त को टेस्ट है। उस दिन मेरे को कोई बहाना नहीं चाहिए, रिवाइज करो जितना कर सकते हो। थोड़ा सा मैं स्ट्रिक्ट हो जाऊंगा, फिर आप लोग बोलोगे स्ट्रिक्ट होने का फ़ायदा क्या, हम अनसब्सक्राइब करके चले जाएंगे। तो आप जा सकते हैं, जितना एफर्ट जितनी पेन हम लोग आपके लिए ले रहे हैं, उतनी पेन आपके लिए कोई पेड बैच या कोई ऑफलाइन क्लासेस नहीं लेगा, क्योंकि उनको पैसा मिल गया है, उनको आपसे कोई मतलब नहीं है। हम लोगों को ने ना किसी से पैसा लिया है, ना ही हमें किसी से फ़र्क पड़ता है। हमें सिर्फ उन लोगों से फ़र्क पड़ता है जो चीज़ें कर सकते हैं क्वालिफाई, जो लोग अपना हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं, लेकिन अपनी लटर मस्ती की वजह से लोग अगर ढीले पड़ गए हैं, हमारी मेहनत यहाँ पे वेस्ट हो जाएगी अगर आप लोग इस तरीके से करोगे तो। अगर आपके मार्क्स नहीं आए हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तीन महीने हैं, दिन रात एक करो, मेहनत करो। आप लोगों में से ही बहुत सारे बच्चे होंगे जिनके टेस्ट में आज थर्टी फाइव टू फिफ्टी है। मैं आपको कहता हूं कि अगर आप लोगों में से एक या दो बच्चे भी ये मेरी बात सीरियसली ले जाओगे, आप लोग फाइनल में क्वालिफाई करोगे। Free Live Test में आप टॉप करो, टॉप सौ में आओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
एक्चुअल एग्जाम में आप कहाँ ख़त्म करते हो, सब वहीं डिपेंड करता है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। लेक्चर थोड़ा सा लंबा हो गया है, उसके लिए माफ़ी, लेकिन आज का लेक्चर बहुत ज़्यादा ज़रूरी था आप लोगों के लिए और ये एक नया इनिशिएटिव था। अगर आपको हमारा लेक्चर, ये चैनल पसंद आता है, आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि हम लोगों को पता चले कि हाँ, हम लोग जो मेहनत कर रहे हैं वो आप लोगों के लिए सही है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Bye bye, take care, all the best. मेहनत करते रहो, पढ़ते रहो, आप लोगों से हमें बहुत उम्मीदें हैं, आप लोग हमें रिजल्ट ला के दोगे। और इसी के साथ एंड में बोलूँ, the straight line के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उन्होंने आज हमारा इंटरव्यू लिया, पहली बार किसी मीडिया उसने हमारे पास आके लिया। कश्मीर के बहुत सारे हमारे साथ पहले बात कर चुके थे, ये जम्मू के पहले थे जिन्होंने पूरा हमारी जर्नी को कवर किया, तो इसके इनके लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही। Bye, take care, all the best. मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। कल गोहर सर भी वापस आ जाएंगे आप लोगों की क्लासेस को लेके, अंजुम सर भी एमसीक्यू सीरीज लेके आ जाएंगे। और जो आपका वीकली टेस्ट होता है करंट अफेयर्स का, जो करंट अफेयर की क्लासेस इस लाइव टेस्ट की वजह से थोड़ा सा स्केड्यूल हिल गया है, वो भी बहुत जल्द कंटिन्यू हम कर देंगे। पंद्रह अगस्त के लिए तैयार रहिएगा। और जो लोगों को स्कॉलरशिप मिली है, अगर आप लोग अवेल करना चाहते हैं, आमतौर पे ये पंद्रह से बीस परसेंट डिस्काउंट मिलता है यहाँ पे, बट आपको सत्ताईस परसेंट मिलेगा, तो आपकी मर्जी है, आप लोग ये ले सकते हैं। अगर आप लोगों ने हमारे साथ पहले चार टेस्ट नहीं दिए तो आप लोग इसको अपने अकॉर्डिंगली दे सकते हैं। ऐसा कोई नहीं है कि आप लोग पहले वाले नहीं, नहीं दे पाओगे, आप लोग वो भी दे पाओगे। तो मेहनत करते रहो, पढ़ते रहो। Bye, take care, all the best. मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ।